Hello my dear students, welcome to Advait Education. मैं दीपाली पांडे आप सभी का स्वागत करती हूं Advait Education पर। My dear students, next month होने वाला है RRB Group D का एग्जाम, तो हम आपके लिए बहुत ही स्पेशल तरीके से लाने वाले हैं क्वेश्चन पेपर्स की एक सीरीज, यानी प्रीवियस जो भी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं आपके Railway के एग्जाम में, उनके हम साइंस के क्वेश्चन यहाँ पर सॉल्व करेंगे। आपको मिस नहीं करना है क्योंकि यही आपके एग्जाम के लिए रामबाण सिद्ध होने वाला है। जी हाँ स्टूडेंट्स, बिल्कुल मिस नहीं करना है। डेली हम चर्चा करेंगे साइंस के सवाल जिससे आप गेन कर पाओगे। My dear student, जो भी 25 मार्क्स की वहां पर साइंस पूछी जा रही है, तो 25 में से 25 यदि आपने थंबनेल भी देखा हो तो पूरे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, पूरे के पूरे मार्क्स लाने हैं यदि आप यहाँ पर पढ़ रहे हैं तो, है कि नहीं। चलिए तो शुरू करते हैं आज से सवालों का ये डिस्कशन। My dear students, एकदम बढ़िया तरीके से शेयर करना है और साथ में बने रहना है, है कि नहीं। कोई भी क्वेश्चन मिस नहीं करना है। कुछ मैं पूछूंगी, कुछ आप बताएंगे, लेकिन डिस्कशन सबका यहाँ पर मैं ही करने वाली हूँ। चलिए शुरू करें, ठीक है। देखते हैं my dear students, पहला क्वेश्चन आपके इस सीरीज का, आपके इस एग्जाम के लिए पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। पहला क्वेश्चन है ruby and sapphire are the oxides of. ये क्वेश्चन अभी हाल ही में भी पूछा गया था। जो है ruby and sapphire my dear students, ये स्टोन होते हैं, जेम स्टोन होते हैं, यदि आपको पता हो तो, है ना, नौ रत्नों में भी आते हैं। Ruby and sapphire are the oxide of, ये किसके ऑक्साइड है? कॉपर के, टिन के, आयरन के या एल्यूमिनियम के। चार ऑप्शन है my dear students. कह रहा है कि जो रूबी और नीलम होते हैं, रूबी को हिंदी में हम कहते हैं माणिक, यदि आपने देखा हो, नहीं देखा है तो अभी मैं बताती हूँ। माणिक और जो नीलम है कह रहे हैं ये ऑक्साइड किसके हैं, क्लियर? कॉपर के, टिन के, आयरन के, एल्यूमिनियम के। तो यदि आपने नहीं देखा है तो इस तरीके से ये आप देख सकते हो, ये होता है रूबी, है ना, रूबी ऐसा हम फिंगर्स में पहनते हैं, कई लोग होते हैं यदि पहने भी होंगे तो माणिक बोलते हैं, ठीक है। सूर्य भगवान का रत्न होता है, ज्यादा नहीं बताऊंगी नहीं तो फिर ना यहाँ पे एस्ट्रोलॉजी चालू हो जाएगी, ठीक है। और जो सफायर होता है बेसिकली ये ब्लू कलर का होता है, जिसको हम नीलम कहते हैं, it means ये ब्लू होगा, नीला होगा, लेकिन ये थोड़ा सा लगभग और एक दो कलर के भी आते हैं जो काफी कॉस्टली होते हैं। बेसिकली इनका कलर यही है। यानी कि क्वेश्चन था हमारा कि ये इनका जो स्ट्रक्चर है, क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर, एक्चुअली ये किस कंटेंट से, किस चीज के ऑक्साइड से बने हैं, किस मेटल के ऑक्साइड से बने हैं। चार ऑप्शन है यहाँ पर आपके सामने, copper, tin, iron and aluminium. आपको बताना है my dear students इन चारों के कौन से ऑक्साइड से रूबी एंड सफायर बने हुए हैं। बढ़िया क्वेश्चन है, तो my dear students मैं आपको बता दूं, कि जो रूबी और सफायर हैं, जो माणिक और नीलम हैं, बेसिकली इनका रिसोर्स क्या है, पहले तो हमें ये पता करना होगा, ये रिसोर्स के रिसोर्स है, है ना। जो कोरंडम होता है my dear students, corundum has basically primary gem variety जिसको हम कहते हैं रूबी एंड सफायर। तो इनका जो जड़ है बेसिकली कहना चाहिए कोरंडम के ये दो रूप हैं, क्या क्या, ruby and sapphire. Raw material जो है वो क्या है, कोरंडम। अब ये कोरंडम जो है एक्चुअल में, तो ये जो क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर है कोरंडम जो है माय डियर स्टूडेंट्स, ये रॉ मटेरियल किस चीज से बना हुआ है, तो ये बना हुआ है my dear students aluminium oxide, या हम बोलेंगे A L two O three से मिलकर के ये क्या होता है, बना होता है। तो जब कोरंडम जो है एल्यूमिनियम ऑक्साइड से मिलकर बना है और क्वेश्चन था रूबी एंड सफायर बेसिकली जो है किस चीज के ऑक्साइड है, तो हम क्या आंसर देंगे, नो डाउट एल्यूमिनियम देंगे, है कि नहीं। तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड जो है किसका है, कोरंडम का जो कंपोनेंट है main, that is aluminium oxide. That's why हम यहाँ पर आंसर करने वाले हैं कि मैम रूबी एंड सफायर जो है किसके कंपोनेंट है, तो हम बिल्कुल यहाँ पर चार ऑप्शन में से टिक करने वाले हैं, एल्यूमिनियम के ऑक्साइड है, A L two O three है। क्लियर? तो option D is the correct answer. Clear? पहला सवाल फिनिश करते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल कह रहा है Delonix regia is the scientific name of. यहाँ पर साइंटिफिक नाम पूछ लिया माय डियर स्टूडेंट्स, आपका वैज्ञानिक नाम पूछा है। पहला ऑप्शन है माय डियर स्टूडेंट्स बनियान या बरगद के पेड़ का है, या गुलमोहर का है, या इमली या चीकू का है, टैमरिंड या चीकू, या रॉयल पॉन्साइना का है। इन चारों में से किस चीज का पूछा जा रहा है कि साइंटिफिक नेम या वैज्ञानिक नाम है किसका, क्या नाम क्या दिया हुआ है my dear students, Delonix regia जो है my dear Delonix regia जो है वो किसका साइंटिफिक नाम है। तो आइए दिखाते हैं, दिखा देंगे तो आपके दिमाग में भी बैठ जाएगा। ये बढ़िया आपको यदि फूल दिख रहा हो तो ये गुलमोहर कहलाता है, हिंदी में इसको हम गुलमोहर कहते हैं, है ना। ये गुलमोहर जो है माय डियर स्टूडेंट्स, इसी का जो साइंटिफिक नेम है, वैज्ञानिक नाम है, वो क्या है, दैट इज डेलोनिक्स रजिया कहलाता है। तो डेलोनिक्स रजिया हमारा क्वेश्चन था कि किसका साइंटिफिक नेम है, तो हम कहेंगे मैम गुलमोहर का, क्लियर, फूल का। अब ये किस पर्पस में यूज होता है, तो ये एक ऑर्नामेंटल ट्री है, मतलब इसके थ्रू हम कई चीजों को सजाते हैं, मतलब सजाने वगैरह के लिए यूज होता है। बेसिकली यहाँ पर क्वेश्चन था कि ये जो फूल होता है गुलमोहर होता है, इसका रासायनिक नाम पूछा था क्वेश्चन में, दैट इज डेलोनिक्स रजिया। याद रखेंगे आप, क्या है, आप मेरे मेरे सामने चार बार बोलो, आपको यहीं पर याद हो जाना चाहिए। क्या है नाम बताओ फटाफट ma'am, Delonix regia, Delonix regia, Delonix regia, Delonix regia, किसका, गुलमोहर का। तो कौन सा ऑप्शन टिक करने वाले हैं अपन, ऑप्शन बी रॉयल पॉन्साइना, हम इसका आंसर टिक करने वाले हैं। Option B is the correct answer. Clear? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, Which is the largest organ in the human being? हमारे मानव शरीर में सबसे बड़ा अंग कौन सा है, है ना? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। सबसे बड़ा अंग जो है, अंग ध्यान देना यहाँ पर अंग है, ठीक है। चार चीजें हैं, स्किन है, large intestine, small intestine and liver. त्वचा है, बड़ी आंत है, छोटी आंत है या यकृत है। अब लोग सोचेंगे नहीं नहीं बड़ी आंत ऐसे ऐसे है, इसकी लंबाई बड़ी आंत टिक कर दो। नहीं भाई, यदि ऑप्शन में स्किन दिख रहा है आपको और पूरी बॉडी में आपको स्किन दिख रही है, है कि नहीं है? बताओ बॉडी के ऐसा कहीं पार्ट जहां पर स्किन नहीं, सभी जगह स्किन है ना, विद्यमान है, ठीक है। तो सबसे बड़ा जो ऑर्गन होने वाला है my dear students that is skin होने वाला है, जो लगभग कितना बीस हजार, जिसका टोटल एरिया यदि मैं बताऊं तो कितना है, बीस स्क्वायर फीट। हजार बोल दिया था मैंने, इतना भी बड़ा नहीं है मैम, बीस स्क्वायर फीट, ठीक है। चलिए तो कितना बोलेंगे, the skin is the largest organ in the human body which is a total area about 20 square feet, है ना, 20 स्क्वायर फीट है। और माय डियर स्टूडेंट्स मैं बता दूं कि स्किन जो है ना बेसिकली आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हो चार लेयर्स में डिवाइड होती है। सबसे पहली लेयर, ये भी पूछा जाता है क्वेश्चन, ठीक है, पहला है epidermis, then dermis, then hypodermis and then आपका मसल्स आता है। तो देखो मसल्स कहाँ पर है, ये वाली लेयर आपकी मसल्स है, है ना। सबसे ऊपर जो है यहाँ पर जो आपके ये वाला पार्ट जो आपको दिख रहा है दैट इज हियर, है ना, यहाँ पर पोर्स होते हैं, हेयर्स होते हैं, सारी चीजें, है ना। इसके बाद आता है epidermis, then dermis, then hypodermis and then यहाँ पर मसल्स। जब कभी चोट लग जाती है तो आप देखते हो स्किन, है ना, कहीं एक्सीडेंट हो जाता है तो अपन देखते हैं ना कि एकदम पिंक कलर से अंदर से स्किन दिख रहा है, मसल्स दिखने लगती है, दैट इज हियर, है ना, यहाँ पे रहता है। तो बेसिकली कई बार क्वेश्चंस भी बनता है, लेयर पे भी क्वेश्चन बना है, पहले भी करवाया भी है मैंने कि पहली लेयर क्या कहलाती है, सेकंड लेयर क्या कहलाती है स्किन की। यहाँ पर क्वेश्चन था कि हमारे शरीर का सबसे बड़ा अंग क्या है, तो बिल्कुल आप बेहिचक आंसर दे सकते हैं कि मैम हमारे शरीर में सबसे बड़ा जो ऑर्गन है दैट इज दी स्किन. क्या है माय डियर स्टूडेंट्स, बिल्कुल आप विदाउट हेजिटेशन आंसर दे सकते हैं कि that is the skin ma'am. हमारे पूरे शरीर में स्किन विद्यमान है, त्वचा विद्यमान है, है कि नहीं, जो लगभग 20 स्क्वायर फीट है जिसकी हम लंबाई कह सकते हैं। तो ma'am answer A is the correct answer, clear, option A is the correct, clear. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है instrument for measuring wind velocity. अच्छा क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, बन जाएगा, इजीली बन जाएगा। आप ही बता दो इसका, मैं नहीं बता रही, एकदम इजी क्वेश्चन है। आप फटाफट चारों बता दोगे आप, मैंने चारों का मतलब डिस्कशन कर चुकी हूँ पहले क्वेश्चंस में, ठीक है, फटाफट बताइए आप, मैं देख रही हूँ, जल्दी से जल्दी से, है ना। देखो इंस्ट्रूमेंट चार दिए हैं, चारों के नाम बताती हूँ, चारों के यूजेस क्या क्या है पहले तो आप समझ लो। चलिए जिनने बताया वेरी गुड।
पवन का वेग मापने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? तो भाई इंस्ट्रूमेंट जो विंड वेलोसिटी मेजर करता है वो क्या है? देखो चारों का लाइन से डिस्कशन करते हैं। मैम लैक्टोमीटर, पहले ही मैम ने बताया लैक्टो लैक्टिक ऐसा कुछ भी आए that is related to the milk, यानी कि दूध से रिलेटेड होगा, है ना। लैक्टोमीटर है यानी कि हम इससे दूध की शुद्धता मेजर करेंगे। लैक्टिक एसिड है तो मैम मतलब दही में पाया जाता है ना। चलिए, तो लैक्टोमीटर क्या करता है my dear students? Lactometer जो है वो क्या करता है? दूध की शुद्धता मापन करने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट आ गया एनीमोमीटर। यही जो है my dear students क्या करता है? विंड वेलोसिटी मेजर करता है एनीमोमीटर। नेक्स्ट है बैरोमीटर। तो भाई बैरोमीटर सभी को पता है कि मैम प्रेशर मेजर करने के लिए यूज होता है। क्या प्रेशर या मैम कहें दाब मेजर करने के लिए उपयोग किया जाता है बैरोमीटर। सिस्मोमीटर या सिस्मोग्राफ कहें तो सिस्मोग्राफ जो है मैम ये क्या है? भूकंप की तीव्रता मापन करने के लिए, किसके? भूकंप की तीव्रता मापन करने के लिए उपयोग किया जाता है। तो बहुत बारीकी से सारी चीजों को समझना है, चारों ही ऑप्शन आपको ध्यान रखने हैं नेक्स्ट टाइम के लिए, है ना। यहाँ पर हमने चारों चीजें देखी। मैम यदि लैक्टोमीटर पूछता है तो दूध की शुद्धता मापन करने के लिए। क्वेश्चन था instrument used for measuring the wind velocity. यदि हम विंड वेलोसिटी या हवा की तीव्रता हमें मेजर करनी है तो आप देखिए इस तरीके का एक इंस्ट्रूमेंट है, ऐसा होता है एनीमोमीटर। इसके थ्रू हम विंड स्पीड मेजर करते हैं। विंड स्पीड साथ ही साथ विंड प्रेशर भी मेजर करते हैं, कितनी प्रेशर से हवा बह रही है, कितनी वेलोसिटी से बह रही है, है ना। सारी चीजें किससे मेजर करते हैं? एनीमोमीटर के थ्रू मेजर करते हैं। बैरोमीटर के थ्रू मैम दाब मेजर करते हैं, प्रेशर मेजर करते हैं। सिस्मोमीटर, सिस्मोग्राफ के थ्रू मैम क्या मेजर करते हैं? That is भूकंप की तीव्रता मेजर करते हैं, है ना। चलिए, और भूकंप की तीव्रता में कल ही मतलब एक वीडियो में क्वेश्चन मैंने करवाया है, पूछा भी जाता है कि कौन सा स्केल यूज किया जाता है सिस्मोग्राफ में, that is the Richter scale, है ना। तो रिएक्टर स्केल भी पूछा जाता है, सिस्मोमीटर या सिस्मोग्राफ भी पूछा जाता है। चलिए चारों हो गए, ऑप्शन भी टिक करते हैं मैम, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है? नेक्स्ट क्वेश्चन है diabetes is caused by. Diabetes जो होता है, मधुमेह जो होता है वो क्यों होता है? Due to the excess of insulin, low production of insulin, malfunction of liver, high production of bilirubin. My dear students, यदि यहाँ पर माल फंक्शन ऑफ लीवर की जगह माल फंक्शन ऑफ पैंक्रियाज होता तो फिर आपको कंफ्यूजिंग हो जाता कि आप क्या आंसर दोगे, लेकिन कोई बात नहीं, यहाँ पर हम इजीली आंसर दें। देखो डायबिटीज जो है ना, बेसिकली डायबिटीज होता क्या है पहले आप समझना थोड़ा सा। इंसुलिन नाम का एक हार्मोन होता है हमारे शरीर में, क्लियर। अब ये जो my dear students insulin hormone है, इसका काम क्या है, है ना। इंसुलिन हार्मोन है, कुछ ना कुछ काम करेगा शरीर में, इसीलिए है, फालतू में तो है नहीं। क्या काम कर रहा है? काम ये कर रहा है कि जो हमारे शरीर में ब्लड है, क्या है ब्लड, ब्लड में जो शुगर कंटेंट है, यानी कि ब्लड शुगर को कहां तक ले जाता है? सेल तक, कोशिका तक लेकर के जाता है। और कोशिकाएं क्या करती हैं भाई? कोशिकाओं को ऊर्जा चाहिए ना, कहां से आएगी जब शुगर पहुंचाएगा कोई? कौन पहुंचा रहा है? ब्लड पहुंचा रहा है, ठीक है। तो ये काम कौन कर रहा है? इंसुलिन हार्मोन कर रहा है। यानी कि मैम इंसुलिन हार्मोन जो है यहाँ पर क्या कर रहा है ma'am? Insulin hormone blood sugar को सेल्स तक पहुंचाता है, जिसके थ्रू एनर्जी मिलती है, है कि नहीं? चलिए अब यहाँ पर दो चीजें हैं, ध्यान देना, दो चीजें हैं। ब्लड शुगर को सेल तक लेकर के जाना है, ब्लड शुगर को सेल तक लेकर के जाना है। अब समझिए लेकर के कौन जा रहा है? Insulin hormone. अब यदि इंसुलिन हार्मोन का प्रोडक्शन ही कम हो जाए, है ना, जो सिक्रेशन है, हार्मोन बन रहा है, हार्मोन ही कम हो जाए, इंसुलिन ही कम हो जाए, इंसुलिन कम होगा तो जाहिर सी बात है कम पहुंचेगा कोशिकाओं तक, एनर्जी लो होगी, होगी कि नहीं होगी? बिल्कुल होगी। तो दो तरीके के डायबिटीज होते हैं, टाइप वन एंड टाइप टू। टाइप वन में यही होता है कि लो प्रोडक्शन ऑफ इंसुलिन होने लगता है, है कि नहीं? मतलब बेसिकली जो लो प्रोडक्शन हो रहा है वो हो क्यों रहा है? क्योंकि आपका जो पैंक्रियाज है माय डियर स्टूडेंट्स काम करना बंद करने लगता है ना। तो फेलियर ऑफ पैंक्रियाज की वजह से बीटा सेल काम नहीं करती हैं, जिसकी वजह से लो प्रोडक्शन इंसुलिन होता है और ब्लड शुगर कहाँ नहीं पहुंचेगा? सेल्स तक नहीं पहुंचेगा। दूसरा टाइप टू क्या होगा? इतना ज्यादा प्रोडक्शन होने लगा क्या इंसुलिन का कि आपकी जो सेल्स है ना उनको नीड ही नहीं है भाई, वो संभाल ही नहीं पा रही, हमको इतना नीड ही नहीं है, तो फिर क्या वो फालतू में पड़ा रहेगा, ब्लड में पड़ा रहेगा कि नहीं? तो माय डियर स्टूडेंट्स डायबिटीज जो है due to the low production of insulin, यानी कि जो इंसुलिन यदि कम उत्पादन हो रहा है पैंक्रियास के फेलियर से, तो ब्लड शुगर को कैसे पहुंचाएगा सेल्स तक? That is the major reason कि डायबिटीज क्यों होता है, लो प्रोडक्शन ऑफ इंसुलिन। इसीलिए फिर इंसुलिन का इंजेक्शन लगाया जाता है ताकि बाकायदा जो ब्लड शुगर है वो सेल्स तक पहुंचे, आप एनर्जेटिक रहो, आपके अंदर एनर्जी रहे। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? सारी चीजों को रिलेट करना कोई बड़ी चीज नहीं है, बस इतना समझना है। नो डाउट इंसुलिन हार्मोन है तो उसका कुछ ना कुछ काम होगा मैम, होगा, बिल्कुल होगा। अब ये इंसुलिन हार्मोन करेगा क्या? इंसुलिन हार्मोन जो ब्लड शुगर है मैम इसको ले जाकर सेल्स तक पहुंचाता है, जिसकी वजह से हम एनर्जेटिक होते हैं। सेल में पहुंचा तो होगा, है ना माय डियर स्टूडेंट। जैसे ही सेल में पहुंचा, अब यदि इंसुलिन हार्मोन ही कम है, कम उत्पादन हुआ, जो इंसुलिन हार्मोन हुआ सिक्रेशन ही कम हुआ, तो कैसे पहुंचेगा शुगर वहां तक? नहीं पहुंचेगा, ठीक है। तो बढ़िया से यहाँ पर आंसर देना है option B, due to the low production of insulin हम कहते हैं डायबिटीज होता है, है कि नहीं? चलिए, तो option B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, amoeba belongs to the phylum. Amoeba किस कैटेगरी से बिलोंग करता है, है कि नहीं? चार ऑप्शन है, प्रोटोजोआ, एनिलिडा, पॉरीफेरा या प्लेटीहेलमिन्थिस। तो my dear students चार ऑप्शन। पहले तो समझना है कि जो हमारा किस समुदाय से बिलोंग करता है, इतना तो सबको पता है ना कि यार अमीबा एक कोशिकीय जीव है, है ना, एक कोशिकीय यूनिसेल्युलर है, ये सबको पता होता है। अमीबा पैरामीशियम इतना पता है आप लोगों को, ठीक है। तो my dear students ये अमीबा का स्ट्रक्चर है, अमीबा is a unicellular, है ना। नेक्स्ट चीज आती है my dear students की अमीबा जो है ऐसी कौन सी कैटेगरी है जिसमें यूनिसेल्युलर को रखा गया है, एक कोशिकीय जीवों को रखा गया है, सिंगल सेल होती है जिनके अंदर, वही कैटेगरी कहलाती है प्रोटोजोआ। यानी कि protozoa is an informal term of a group of single celled eukaryotic. My dear students जो सिंगल सेल्ड यूकैरियोटिक हैं उनमें जो है वो प्रोटोजोआ कैटेगरी में रखे गए हैं, यानी कि अमीबा को भी किस में रखा गया है, that is the protozoa phylum. तो कौन सा ऑप्शन टिक करने वाले हो आप यहाँ पर, that is the option A ma'am, protozoa में अमीबा को रखा गया है। जितने भी एक कोशिकीय जीव हैं, यूनिसेल्युलर है, सिंगल सेल है, वो किसमें है, प्रोटोजोआ में आते हैं। Option A is the correct answer. Next time question पूछे बेटा तो आपको बनना ही चाहिए, है ना। ये सवाल भी आसान है, बिल्कुल आप जवाब दे देंगे, पढ़िए और आंसर बताइए। Deficiency of which of the following causes non clotting of the blood? किस विटामिन की कमी से ब्लड क्लॉटिंग नहीं होती, रक्त का थक्का नहीं जमता? बड़ा ही आसान क्वेश्चन है। विटामिन के की कमी से मैम कई बार बताई हैं आप, और पेपर में आएगा तो हम बिल्कुल करके आएंगे, है कि नहीं। विटामिन के की, सारे विटामिन का भी एक दिन लेक्चर लूंगी मैं, है ना, सारे विटामिन का भी लेंगे, लेकिन ये क्वेश्चन मिस नहीं करना है आपको। जितने क्वेश्चन करवा रहे हैं आप पेपर दोगे और फिर मैसेज करोगे टेलीग्राम में, मैम देखो ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं, है कि नहीं। तो कोई भी क्वेश्चन आपको मिस नहीं करना है, सारे क्वेश्चंस बाकायदा देखने हैं, कोई भी सीरीज मिस नहीं होनी चाहिए, जितने भी फॉर्म भरे हैं अभी, है ना। सीबीटी टू का जिनने अभी मतलब आशा है निकल जाएगा, है ना, और साथ ही अभी जो RRB Group D का पेपर देने वाले हैं, है ना, उनके लिए बिल्कुल भी मिस नहीं करना है कोई भी लेक्चर। चलिए, विटामिन के की कमी से my dear students blood clotting जो है नहीं होता है। Option B is the correct answer. Next question देखते हैं। The chemical formula of baking soda. अरे मैम ये तो बड़ा ही आसान है। Baking soda chemical name that is the NaOH, Na sorry NaOH नहीं NaHCO3, baking soda या जिसको हम खाने का सोडा कहते हैं। देखो ये क्या है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ये क्या है कैल्शियम कार्बोनेट, ये क्या है सोडियम कार्बोनेट, ये क्या है मैम, ये है बेकिंग सोडा या सोडियम बाइकार्बोनेट। कंफ्यूज मत होना दोनों में, ये खाने का सोडा है और ये धोने का सोडा जिसको हम कहते हैं sodium carbonate, here is sodium bicarbonate. चारों ही नाम इजी थे, पर आंसर कौन सा होने वाला है, option B is the correct answer. Clear? चलिए नेक्स्ट सवाल क्या है भाई, the process of producing energy in plant is known as. पौधों में ऊर्जा का जो उत्पादन है वो जो प्रक्रिया है किस रूप में किया जाता है, क्या अवशोषण, एब्जॉर्प्शन, रिडक्शन, फोटोसिंथेसिस या ट्रांसपिरेशन? My dear student चार ऑप्शन है।
क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना। पौधों में ऊर्जा का उत्पादन, जाहिर सी बात है भाई, ऊर्जा कहाँ से आती है? खाने से आती है। आप दो दिन का फास्ट रह लो, तीसरे दिन एकदम डल हो जाओगे, खाओगे नहीं, है ना, तो एनर्जी कहाँ से आएगी? तो पौधों में भी खाने से ही एनर्जी आ रही है। और खाना कैसे बनता है, किस प्रोसेस के थ्रू बनता है, वही इसका आंसर है। मैम खाना जो है फोटोसिंथेसिस के थ्रू बनता है या प्रकाश संश्लेषण क्रिया के थ्रू बनता है। So option C is the correct answer. Clear हुआ? चलिए, बढ़िया क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which virus causes chicken pox? छोटी चेचक किस वायरस के कारण होता है? देखो दो चीजें होती हैं माय डियर स्टूडेंट्स, आपको बता दूं, है ना, <clears throat> दो चीजें होती हैं। छोटी चेचक किस वायरस के रूप में होता है? चार वायरस के नाम दिए हुए माय डियर स्टूडेंट्स, आपको बताना है कि which virus causes chicken pox. तो दो चीजें होती हैं, पहले आपको मैं बता दूं, है ना, क्या क्या होती है मैम, कंफ्यूज नहीं होना है आपको, इसलिए यहाँ पर बता रहे हैं, है ना। दो चीजें होती, small pox and chicken pox, ज्यादा कोई डिफरेंस नहीं है इनमें, मेन चीजें वही हैं। किसी को हिंदी में यदि बेसिकली कहें, जो आम भाषा में सभी बच्चे जानते हैं, छोटी माता बड़ी माता, ऐसा कहते हैं ना, माता निकल नहीं, पूरी बॉडी में रैशेस, खुजली होना और दाने दाने निकल आना। और जो स्मॉल पॉक्स होता है उसमें कुछ फफोले टाइप होता है ना, यानी कि माता समझो आप, आम भाषा में सिर्फ अपने ऐसे ही समझते हैं इंडिया में लगभग, है ना। तो इतना समझना है। अब क्वेश्चन हमारा पूछा है चिकन पॉक्स किस वायरस के थ्रू होता है, तो चिकन पॉक्स जो है my dear student that is varicella zoster virus, यानी कि हम कहेंगे मैम वी जेड वी। क्या याद रखोगे? Varicella zoster virus V Z V. लेकिन जो स्मॉल पॉक्स है माय डियर स्टूडेंट्स, थोड़ा सा ही रिलेटेड है वेरियोला। किसके थ्रू होता है? वेरियोला वायरस के थ्रू होता है। तो next time question small pox से बने तो क्या बताओगे मैम? वेरियोला वायरस के थ्रू होता है स्मॉल पॉक्स, और जो चिकन पॉक्स है वो V Z V varicella zoster virus के थ्रू होता है। तो चिकन पॉक्स होता है V Z V varicella zoster virus, small pox होता है आपका वेरियोला वायरस के थ्रू। दोनों ही याद रखना, साथ में इसलिए बताया ताकि कंफ्यूजन नहीं हो, है ना। नेक्स्ट टाइम पूछे तो आपको ये भी बन जाए, ये तो बन, बन ही रहा है यहाँ पर सवाल। तो कौन सा ऑप्शन देने वाले हैं माय डियर स्टूडेंट्स? हम बिल्कुल विदाउट एनी हेजिटेशन मैम यहाँ पर देने वाले हैं ऑप्शन वी वी जेड वी, यानी कि वैरिसेला जोस्टर वायरस जो है वो चिकन पॉक्स के लिए जिम्मेदार है, है कि नहीं, और जो स्मॉल पॉक्स के लिए जिम्मेदार है वो है वेरियोला वायरस। क्लियर? तो ये था आज के हमारे क्वेश्चंस का discussion in the series of क्या 25 बाय 25, यानी कि हमको पूरे 25 में से 25 नंबर लाने हैं मैम साइंस में। ग्रुप डी का आपने फॉर्म भरा है, पूरे के पूरे मार्क्स लाने हैं हमको, है कि नहीं। चलिए तो बने रहिए मेरे साथ Advait Education के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में my dear students, thank you.